हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ संगीता और होम बेकर चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं ड्राई फ्रूट्स मसाला गुड़। ये खाने में बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी है। वैसे भी सर्दियों में गुड़ को अगर हम खाते हैं तो अपने को काफ़ी हद तक पोल्यूशन से बचा सकते हैं। डॉक्टर भी कहते हैं कि दिन में दो से तीन ग्राम अगर हम डेली गुड़ खाते हैं तो हम अपने को कई रोगों से बचा सकते हैं। तो यहाँ मैं गुड़ बनाने शुरू करती हूँ। तो उसके लिए मैंने जो सामग्री है वो इस प्रकार है। मैंने 200 ग्राम गुड़ लिया है, एक चम्मच तिल लिया है और 20 बादाम लिए हैं, दो चम्मच हमने कद्दू के बीज और 15 से 20 काजू लिए हैं, आधा चम्मच हमने काली मिर्च पाउडर लिया है, एक चम्मच हमने सॉल्ट पाउडर लिया है, जिंजर पाउडर जिसे कहते हैं, और यहाँ मैंने चुटकी भर नमक लिया है। नमक बिल्कुल ऑप्शनल है। दो चम्मच हमने घी लिया है। तो चलिए हम अपना मसाला गुड़ बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमें गुड़ को सबसे पहले कद्दूकस करना पड़ेगा। अगर आप कद्दूकस नहीं कर रहे हैं तो वहाँ पर आप चाकू से भी इसको काट सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने अपनी कढ़ाई को गैस में गर्म होने रख दिया है और तो सबसे पहले हम इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे आधा से एक मिनट के लिए। तो यहाँ मैं सबसे पहले बादाम और कद्दू के बीज को रोस्ट कर रही हूँ। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार भी ले सकते हैं, जो भी आप खाना पसंद करें उसे ले सकते हैं। यहाँ देखिए हमने आँच को अपने धीमे ही रखा था। अब हमारे ये थोड़ा सा रोस्ट हो गए तो अब हम इसमें तिल डालेंगे और सबसे लास्ट में हम काजू डालेंगे, क्योंकि काजू बहुत जल्दी से रोस्ट हो जाता है तो उसे हम लास्ट में डालेंगे। ये देखिए अच्छे से हमारे ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो गए हैं और लास्ट में हम काजू को भी डाल के रोस्ट कर लेंगे। और ये जब रोस्ट हो जाएगा तो हम अपनी गैस को बंद करके ड्राई फ्रूट्स को एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये रेसिपी खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होती है, तो आप इसे ट्राई करिए। अब हमने इसी कढ़ाई में दो चम्मच घी लेंगे और उसे भी हम गरम करेंगे। यहाँ घी मैंने देसी घी लिया है। ये सभी चीज़ें सर्दियों में खाने वाली और सेहतमंद होती हैं। अब हम इसमें अपना जिंजर पाउडर को डाल देंगे। जिंजर पाउडर डालते ही हमारे किचन में एक अच्छा सा आरोमा सा आ गया। और अब हम इसके अंदर काली मिर्च पाउडर डालेंगे। हमने जो कद्दूकस किया हुआ अपना गुड़ रखा था उसको भी हम इसमें डाल देंगे। इस समय हमारी आंच बिल्कुल धीमी होगी और ये प्रोसीजर को हमें जल्दी करना होगा, क्योंकि गुड़ हमारा बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है। यहाँ अब मैं एक चुटकी नमक इसमें डालूँगी। गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है और एक चुटकी हम इसमें नमक डालेंगे और जो हमने रोस्ट किए अपने ड्राई फ्रूट्स रखे हैं वो भी इसके अंदर डाल के उन्हें भी हम मिक्स कर लेंगे। गुड़ और ड्राई फ्रूट्स को हमें अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम अपनी गैस को बंद कर देंगे। यहाँ मैंने दोस्तों पहले से ही एक ट्रे में देसी घी लगा के, चिकनाई लगा के रखी है। अगर आप चिकनाई लगाएं तो स्मेल युक्त तेल की लगाइएगा। और अब हम अपने मिश्रण को ट्रे में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
आप चाहें तो इसके छोटे छोटे बॉल्स बना के ठंडे करके उन्हें भी कंटेनर में रख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसे गुड़ को जमा के इसको कर, इसके पीसेस करूँगी। दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करिए, मेरी रेसिपी को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे मेरी अगली रेसिपी की जानकारी मिल सके। यहाँ मैंने गुड़ को बिल्कुल इक्वल कर लिया है हल्का सा, और इसको गरम में ही हम इसके पीसेस करेंगे। जब गुड़ गुड़ थोड़ा गर्म होगा उस समय हमें इसके पीसेस करना है और ठंडा हो जाने पर पीसेस को हम कंटेनर में रख के पूरी सर्दी इंजॉय करेंगे। आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ ट्राई करिए। मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपियों के साथ अगले वीडियो में। तब तक बाय बाय।